Dear students, NCERT सार का आज हम लोग तीसरा एपिसोड करने जा रहे हैं। दो एपिसोड्स हम लोग कर चुके हैं, स्टिल बहुत सारे लोगों के पास बुक्स नहीं है। अच्छा, एक और इम्पॉर्टेंट बात, बुक्स के लिए हमारी ओर से किसी पर कोई दबाव नहीं है, कोई कंपल्शन नहीं है। आप पहले से लूसेंट, क्रॉन ये सब पढ़ रहे हैं ऑलरेडी, ये बुक्स भी बहुत अच्छी हैं, लेकिन ये नई बुक्स अब जो पढ़ रहे होंगे या जिन्होंने लिया है वो पढ़ रहे होंगे तो समझ रहे होंगे कि इसमें क्या कुछ है। हमारी ओर से कुछ भी इसमें दबाव नहीं है, कोई कंपल्शन नहीं है, ना तो इसका प्रॉफिट हमें आएगा और ना ही हम लेखक हैं इस बुक के। बहुत सारे लोगों को बहुत जल्दी परेशानी ये होने लगती है कि कई बार आप रिपीट कर रहे हैं शब्दों को, यहाँ तक कि एपिसोड में थंबनेल भी लगा रहे हैं, सर का कुछ मामला है, बड़ा प्रॉफिट लगता है इन्होंने लिया है। तो हमारी ओर से ऐसा कोई भी दबाव नहीं है, आप बिल्कुल फ्री हैं। जो कुछ भी हम सोचते हैं आपके भले के लिए। अब कई बार इसमें कुछ पैसा, कुछ खर्च सामने आ जाता है। बुक्स आप नहीं लेंगे तो कैसे पढ़ाई करेंगे? अगर आप पुराने स्टाइल पे पुराने बुक से पढ़ रहे हैं, वो बुक्स अच्छी हो सकती है, लेकिन आप ये क्यों नहीं समझते कि बाद में टेक्नोलॉजी आता है, तकनीक आता है, उसी तरह से नए नए राइटर्स, नए नए आइडियाज़, नए नए बुक्स लेकर आते हैं, तो उसे हमें पढ़ना चाहिए। हाँ, ये डिपेंड करता है, अब बुक खरीदना भी अनिवार्यता नहीं है, सब ऑनलाइन फ्री में भी उपलब्ध है, आप चाहें तो इसे डाउनलोड कर लें। लेकिन ये सब तकनीक हम नहीं जानते, ये सब आपकी सुविधा पर है। आप कहीं जाएं, कहीं से नोट करें, कहीं से कोई लिंक ले लें, ये सब आपके ऊपर है। हमें इस सबसे कोई मतलब नहीं है कि ये बुक किसने लिखा, कौन डिस्ट्रीब्यूटर है। लेकिन इत्तेफाक से देखिए कि जैसे ही बुक की डिमांड बढ़ी, ऑनलाइन जो बहुत सारे सेलर्स हैं उन लोगों ने दलाली शुरू कर दी, उन लोगों ने टैक्स लेना शुरू कर दिया। अभी पिछले मॉर्निंग में एक छात्र ने लिखा कि ये बुक हम ले रहे हैं, इसमें फ्लिपकार्ट पर तीन सौ संतानवे में ये बुक मिल रहा है, बिल्कुल नहीं लेना चाहिए। चार सौ पच्चीस रुपये इसका प्राइस है। मार्केट में जब आप ओपन शॉप पे आप जाएंगे तो ये हार्डली दो सौ पच्चीस, दो सौ पचास के रेंज में मिल जा रही है। अब ये ऑनलाइन ले रहे हैं तो ये लोग चार सौ के आसपास प्राइस ले रहे हैं, बिल्कुल मत लीजिए। अच्छा, अमेज़ॉन पे जब हम गए तो वहाँ पर तीन सौ सैंतालीस रुपये ऐसा ही कोई प्राइस था, तो वहाँ पर थोड़ा कम है, लेकिन फ्लिपकार्ट वाले ने दुकान खोल दिया है और बड़ा मार्जिन रखकर छात्रों को ठगने का प्रयास कर रहे हैं। फ्लिपकार्ट से तो बिल्कुल आप ना लें, अमेज़ॉन पे आप जाएँ वहाँ पर प्राइस कम है, और वैसे भी ऑनलाइन से आप बिल्कुल मत लीजिए। अगर आप मजबूरी है तो अलग बात है, लेकिन ऑनलाइन में दुकान खुल चुका है। लोगों को जब पता चल गया कि इसका डिमांड है तो इन लोगों ने इसका प्राइस बढ़ा दिया। इसका प्राइस अढ़ाई सौ से ज़्यादा नहीं है, और अगर आप साढ़े तीन सौ और चार सौ दे रहे हैं तो आप ठगे जा रहे हैं। और दूसरी बात यह कि दो चार दिन अगर आप रुक जाते तो ये बुक ईजिली मिल जाता, लेकिन जैसे ही चूँकि अब छात्र डिमांड बढ़ गया तो शॉपकीपर्स भी मनमानी कर रहे हैं और पता नहीं कहाँ कहाँ कितने छात्रों को ठग रहे होंगे। चूँकि ओरिजिनल प्राइस इस पर लिखा हुआ है चार सौ पच्चीस, तो गाँव में या छोटे शहरों में लोग प्रिंट प्राइस मांगने लगते हैं और ठगते हैं छात्रों को। तो ये सब बिचौलिए सब, इन्हें कौन रोके।
इन पर नियंत्रण कौन करे? इन पर भी इनके आकार ऊपर में सर पे रहते हैं, उन्हें भी इनको देना पड़ता है। तो ये सब खुले मन से लूटते हैं, लेकिन हम इसमें साधारण लोग ठगे जाते हैं। हमने आपको सजेस्ट किया, ना तो हमें एक रुपये इससे मिलेंगे, ना ही हम इसके राइटर हैं, तो हमारा इसमें कोई बेनिफिट नहीं है। हम सिर्फ आपको सजेस्ट करते हैं। पहले हमने सजेस्ट नहीं किया, ढाई तीन साल से आपको हम लूसेंट और क्रॉन पढ़ा रहे हैं और लगातार कर रहे हैं। एस पी डी भी हम कह रहे हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि गाइड बुक है और इसके प्राइसेस फिर भी कम है, डेढ़ सौ रुपये में, सवा सौ रुपये में ये बुक्स मिल जाती है। तो हमारा प्रयास रहता है कम से कम प्राइस में आपको गाइड बुक हम दें। टेक्स्ट बुक बताएंगे तो हर बुक का सेपरेट लेना होगा। हम भी आपको बता सकते हैं विपिन चंद्रा पढ़ें, रामशरण शर्मा पढ़ें या फिर हरीश चंद्र वर्मा पढ़ें, तो ये सब बुक्स तो अगर आप टेक्स्ट बुक अलग से लेंगे तो ढाई ढाई तीन तीन सौ रुपये की अलग अलग सेपरेट बुक्स आ जाएंगी और फिर प्राइस आपका भाग जाएगा। गाइड में अगर हमको बताना होता तो हम आपको यूनिक गाइड बताते, बेस्ट अच्छी गाइड बुक है यूनिक गाइड बुक, प्रयागराज वाली यूनिक गाइड बुक बहुत बेस्ट है, हम आपको बता सकते थे, बट उसका प्राइस टू थाउजेंड के अप्रॉक्स है, इवन मच मोर। तो हमने उसको नहीं बताया, शुरू में हमने बताया था, बट छात्रों को जब हमने देखा कि वो कह रहे थे कि सर बहुत प्राइस है, फिर हमने उपाय निकाला और लूसेंट और क्राउन पर मगजमारी हम करते हैं, हम अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी बढ़ा लेते हैं जब आपको हम लूसेंट और क्राउन कहते हैं, क्योंकि इसमें भी बहुत कुछ नहीं है। अब वहाँ पर हमें बहुत ज़्यादा चिंतन मनन करना होता है कि इसमें जो नहीं है वो हम आप तक कैसे पहुँचाएँ, और फिर अपने स्तर पर हम प्रयास करते हैं। अभी देखिए हम आपको पेजेस दे रहे हैं, वन पेज, टू पेज, उसके बाद डायरेक्ट हम वीडियोस के रूप में नहीं बल्कि ऑडियो के रूप में हम इसे आपको पढ़ाने का प्रयास कर रहे हैं ताकि मैक्सिमम आपके पास कंटेंट पहुंच जाए। हमारा ये उद्देश्य है, हमारा इसमें कोई प्रॉफिट नहीं है। हमारा प्रॉफिट तो आप हैं, अगर हमसे प्रॉफिट हमें लेना होगा तो हम आपसे कहेंगे, क्योंकि हमारी पूंजी आप छात्र हैं। हम इन दलालों से कोई सौदा नहीं करते और ना ही इनसे उम्मीद करते हैं, क्योंकि ये अगर हमें कुछ देंगे तो इसका दस गुना आपसे लूटेंगे। तो ये इत्मीनान रहें कि आपका gsmaster लालच में आपको ठगने के लिए कभी भी सामने नहीं आएगा, कभी भी नहीं, जीवन में कभी भी नहीं। और ऐसा अगर कोई सौदा करेंगे तो आपको हम बताएंगे कि यस हमारा भी इसमें कुछ फ़ायदा हो रहा है। ये आपके हेल्प से होगा, जो कुछ भी होगा हमारी पूंजी आप हैं। हम अपने छात्रों से अपील करते हैं, हम इन बिचौलियों से, दलालों से बात नहीं करते हैं। अगर हम चाहते तो इस पब्लिकेशन से बात करके कुछ प्रॉफिट कमा लेते, बट ये सब बहुत दूर की बातें हैं। चूँकि आज एक स्टूडेंट ने ये कहा, इसलिए थोड़ा सा हमें आज ये बात कहना पड़ गया। अभी एक स्टूडेंट का मैसेज आया, सर कहना न चाहिए था, ये बुक आप ख़रीदवा दिए। हमने आपको बुक बिल्कुल नहीं ख़रीदवाया, आप अपनी मर्ज़ी पे हैं, हम केवल सलाह आपको देते हैं कि ये ये आप ले लीजिए। ये बुक नेचुरली अच्छी है, ये बुक हम आपको बहुत पहले बता सकते थे अगर इस तरह का करना करना रहता, लेकिन अचानक इस बुक को हमने देखा, पढ़ा और हम आपको इसे प्रेजेंट कर रहे हैं।
हम साथ में इसे आपको डिस्कस करके या देखिए ऑडियो के रूप में भी हम इसे आप तक पहुंचाएंगे और इसे मल्टीप्लाई करके। और आप मेहनती हैं, बहुत कुछ पढ़ना चाहते हैं, इतना परिश्रम करते हैं, तो किसी तरह से आपके पास कंटेंट पहुंचे, ये हमारा उद्देश्य है। तो ये सब इधर उधर की बात बिल्कुल ना सोचें आप। अगर हम आपको कोई भी सब्जेक्ट बताएंगे, टॉपिक बताएंगे, तो केवल और केवल उसमें आपका भला होगा। हमारा परिश्रम बढ़ जाता है, हमारा इसके एवज में परिश्रम बढ़ जाता है, बहुत बढ़ जाता है। लेकिन अगर आपका कहीं दूर दराज गांव में कोई छात्र ऐसा है जिसको कोई बताने वाला नहीं है, बहुत सारी छात्राएं हैं, कोई गाइडेंस नहीं है, कोई नहीं बताने वाला है, उन तक बात पहुंचे। हाँ, ये है कि आप ढाई सौ तीन सौ प्राइस है, बहुत सारे लोग बिल्कुल लेने की स्थिति में नहीं है, तो आप बिल्कुल मत लीजिए। इसका लिंक अवेलेबल हो जाएगा, बहुत सारे चैनल वाले दे रहे हैं, अचानक बहुत सारे चैनल वाले भी सामने आ गए हैं, पेजेस प्रोवाइड कर रहे हैं, तो ये सब भी हो रहा है। तो आप ये फैसिलिटी उठा सकते हैं, बुक खरीदने की कोई आवश्यकता नहीं है। जहाँ तक संभव होगा हम भी आपको इसे पढ़ा देंगे, लेकिन हमसे आप लिंक मांगेंगे या ये सब, तो ये सब हमारे पास है ही नहीं कि हम आप तक ये सब पहुँचाएँ। चलिए, इधर उधर की बात बहुत ज़्यादा हो गई, आज स्टार्ट करते हैं तीन नंबर एपिसोड, जिसमें हम लोग पहला टॉपिक इस बुक का पहला टॉपिक पॉलिटी से शुरू होता है। आज पॉलिटी में आप जाएंगे पेज नंबर चार पे, तो यहाँ पर स्रोत है मेनली। आप देखिए ये स्रोत यहाँ पर दिया हुआ है, अच्छा दिया हुआ है, जबकि हम लोगों ने स्रोत किया है, एसपीडी में भी किया है हम लोगों ने, क्रॉन में भी किया है, लेकिन यहाँ पे आप स्रोत जाएं, इसमें बहुत अच्छा बॉक्स बनाकर और डिटेल्स दिया है अलग अलग देशों में। अब देखिए राज्यपाल की नियुक्ति, राज्यों में राज्यपाल की नियुक्ति किस देश के संविधान से प्रभावित है, छोटा सा उदाहरण हम आपसे अभी हम बोल रहे हैं, और यहाँ आप पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कनाडा के संविधान से, क्योंकि कनाडा के संविधान में संघीय व्यवस्था की बात है, जहाँ से हमने लिया है, हमने फेडरल सिस्टम। तो ये राज्यों का में राज्यपाल की नियुक्ति, ये न लूसेंट में है न क्राउन में है, तो अब क्या करें हम, ये तो बात है, इसमें कुछ एक्स्ट्रा मिलेगा तभी हमने आपको सजेस्ट किया है। ऐसे बहुत सारा कंटेंट है। दूसरी बात, इसमें पर्यावरण है, पारिस्थितिकी है, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी है, ये सब क्राउन लूसेंट में बहुत लिमिटेड है, तो ये एक बड़ा कारण है। लेकिन वो दोनों ही बुक्स शानदार है इसी की तरह, इसलिए कोई किसी से कम नहीं है, सबकी अपनी अपनी विशेषताएं हैं। तो इंडियन पॉलिटी में आज हम लोग कर रहे हैं स्रोत यानी सोर्सेज, और यहाँ पर अगर आप इस पेज पर मात्र एक पेज हम आपको देख रहे हैं, एक महीना करके देखिए, आप स्वयं हमारे लिए कहेंगे कि इस व्यक्ति ने क्या कुछ बताया है। अब हमें बोलना पड़ता है क्योंकि हम आपको बहुत मंथन के बाद आप तक पहुंचाते हैं। इंडियन पॉलिटी में आज हम लोग स्रोत कर रहे हैं, ठीक है, बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा कलेक्शन है सारा। आप इसे अंडरलाइन करके इसे रिवाइज कर जाएं और संभव हो तो कॉपी में नोट कर लें, लेकिन इसमें छात्राएं बहुत आगे बढ़ जाती हैं, पूरा दिन लगा देती हैं। इसमें आपको नोट नहीं करना, नोट करने में बहुत टाइम लग जाता है, तो जिसमें टाइम लगे छोड़ दीजिए, बुक में ही अंडरलाइन कीजिए। और इसीलिए हम कभी-कभी ऑफलाइन की बात करते हैं, क्योंकि बुक में रेड पेन से आप जब अंडरलाइन करेंगे तो वो आपको याद रहेगा और सदैव याद रहेगा और रिवीजन में आसानी हो जाता है।
उसको नेक्स्ट टॉपिक आता है इंडियन ज्योग्राफी और वर्ल्ड ज्योग्राफी का। इसका दूसरा और तीसरा टॉपिक जो है वो इंडियन ज्योग्राफी और वर्ल्ड ज्योग्राफी है। इंडियन ज्योग्राफी में एक पेज हम लोग ले रहे हैं आज, मात्र एक पेज, और इस एक पेज में क्या मिलेगा? एक क्वेश्चन डेफिनेट मिल जाएगा। और ये डेफिनेट क्या है? राष्ट्रीय प्रतीक है। अब देखिए राष्ट्रीय प्रतीक पर भी क्वेश्चंस आते हैं। हमारा राष्ट्रीय झंडा, हमारा राष्ट्रगान, राष्ट्रगीत, ये सब राष्ट्रीय प्रतीक यहाँ पर दिया हुआ है। साथ ही देशों के साथ बाउंड्रीज दिया हुआ है, सीमा दिया हुआ है। तो ये अच्छा एक ही पेज में अच्छा कलेक्शन है, केवल आप अंडरलाइन करें, रिवाइज करते चलें। उसके बाद नेक्स्ट आप जाएंगे तो वर्ल्ड ज्योग्राफी है। वर्ल्ड ज्योग्राफी में सोलर सिस्टम है। सोलर सिस्टम, इसमें मेनली पृथ्वी के बारे में, हमारे अर्थ पृथ्वी के बारे में बहुत ही प्रेशियस इंफॉर्मेशन है और अच्छा कलेक्शन है। इसका कंपाइलेशन अच्छा है, प्रिंट अच्छा है, तो आपको अच्छा लगेगा पढ़ने में, समझ में आएगा। तो हमारी पृथ्वी के सारे डिटेल्स हैं, रेडियस कितना है, चक्रण जो हमारा सूर्य के अराउंड है किस गति से हो रहा है, किस स्पीड से हो रहा है, कितना समय लगता है, कितना झुकाव है, तो हमारी पृथ्वी के डिटेल्स हैं। और ग्रहों के बारे में है, सबसे भारी, सबसे तेज़, ये सारे डिटेल्स ग्रहों और हमारी पृथ्वी के डिटेल्स हैं, प्रेशियस इंफॉर्मेशन। उसके बाद नेक्स्ट आता है पर्यावरण और पारिस्थितिकी, यानी इन्वायरमेंट और इकोलॉजी। ये आजकल क्या ट्रेंड बन गया है। अब जो एग्जाम्स होने हैं उसमें पर्यावरण और पारिस्थितिकी से क्वेश्चंस आते ही आते हैं, इकोलॉजी और इन्वायरमेंट से। तो इसमें एक बड़ा अच्छा कलेक्शन है, वन बाय वन pages हैं, बहुत इंपॉर्टेंट कलेक्शन है। आज जैव विविधता है। अब देखिए आज ही हमने एक क्वेश्चन बन दिया था कि यूएनओ 2011 से लेकर 2020 के बीच दशक पूरा किस रूप में मना रहा है, जैव विविधता वर्ष। तो जितने भी जीव हैं, पेड़ पौधों से लेकर जानवर, मनुष्य, इनकी विविधता ही जैव विविधता है। अब ये जैव विविधता अलग-अलग राष्ट्रीय पार्कों में या जैव मंडल में या पूरे विश्व में फैला हुआ है, इनके बारे में ही पढ़ना है। एक पेज है, आप पढ़ेंगे तो पता चलेगा कि प्रेशियस इंफॉर्मेशन है। उसके बाद साइंस का तीन लगातार आपको टॉपिक्स दिखाई देगा, फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी। फिजिक्स में आज है measuring device, hygrometer, bolometer, manometer, ये सब क्या मेजर करता है। तो अच्छा कलेक्शन है, इसे आप चार चार तीन तीन डेली पढ़ें, सारा एक साथ नहीं पढ़ें, फिर भारी हो जाएगा। तीन तीन चार चार या पाँच रखिए, पाँच डेली आप पेज खोलें और एक बार रिवाइज कर जाएं। हाइग्रोमीटर से क्या मेज़र करता है, बोलोमीटर से क्या करता है। अभी हम लोगों ने आज ही देखा था कि किस तरह से लक्स मीटर से क्या मेज़र करते हैं। तो मेजरिंग डिवाइस एग्जाम में आता है। उसके बाद नेक्स्ट आप आएंगे तो केमिस्ट्री है। केमिस्ट्री में अम्ल, भस्म, क्षार है। अब आपने क्रॉन लूसेंट से भी पढ़ा है, दूसरे बुक से भी पढ़ा होगा। एक बार NCERT सार पढ़ लीजिए कि NCERT में छः से बारह में सार रूप में क्या निकल सकता है, वो यहाँ पे दिया हुआ है। तो अम्ल, भस्म और क्षार, इसमें आप समझें कि अम्ल किसे कहते हैं, भस्म किसे कहते हैं और फिर क्षार किसे कहते हैं। साथ ही सबका एसिटिक अम्ल, टार्टरिक अम्ल, फॉर्मिक अम्ल, ये सब अच्छा कलेक्शन है। उसके बाद बायोलॉजी में है इवोल्यूशन है, जीवन की उत्पत्ति है। इवोल्यूशन कैसे हुआ, किस प्रकार मानव का विकास हुआ, सबसे प्राचीन मानव का स्वरूप कहाँ था, किस रूप में था। अच्छा, यहाँ पर भी आपको देखने को मिलेगा एक पेज में।
उसको नेक्स्ट आता है साइंस एंड टेक्नोलॉजी, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी। अब इसमें अंतरिक्ष विज्ञान है। सबसे पहला सैटेलाइट कब छोड़ा गया, भारत में आर्यभट्ट से लेकर रोहिणी से लेकर और फिर विश्व में सबसे पहला सैटेलाइट, सबसे बड़ा उपग्रह और अंतरिक्ष विज्ञान से संबंधित और भी दूसरे महत्वपूर्ण तथ्य साइंस और टेक्नोलॉजी में। उसके बाद हम लोग इंडियन हिस्ट्री शुरू करते हैं। हम लोग दो हिस्ट्री में दो पार्ट कर रहे हैं, प्राचीन भारत नहीं, मध्यकालीन भारत और आधुनिक भारत। मध्यकाल में हम लोग गुलाम वंश कर रहे हैं आज, गुलाम वंश, स्लेव डायनेस्टी। अब इसमें कुतुबुद्दीन ऐबक है, इल्तुतमिश है और बलबन है। गुलाम वंश में तीन शासक हुए, इसे आप करेंगे गुलाम वंश यानी स्लेव डायनेस्टी। उसके बाद आधुनिक भारत आता है, तो आधुनिक भारत में हम लोग कर रहे हैं ईस्ट इंडिया कंपनी और बंगाल के नवाब के साथ संबंध, किस तरह से ईस्ट इंडिया कंपनी ने बंगाल पर अपना आधिपत्य स्थापित किया। अब प्लासी बक्सर के साथ इलाहाबाद की संधि है, दूसरे अलग-अलग युद्ध हैं, तो ये सब आपको यहाँ पे दिखाई देगा। ईस्ट इंडिया कंपनी और बंगाल के नवाब और उनके बीच संबंध, उनके युद्ध और फिर परिणाम। और फिर लास्ट में आता है इकोनॉमी। इकोनॉमी में है राष्ट्रीय आय, नेशनल इनकम। तो ये आप कर लें, राष्ट्रीय आय कैसे निकालते हैं, कौन-कौन सी संस्थाएं हैं, क्या उसमें मानक लिया जाता है, तो ये सब नेशनल इनकम में भी आपको दिखाई देगा। इकोनॉमी में भी अच्छा टॉपिक हो गया। उसके बाद इतना ही हम नहीं छोड़ेंगे, आप NCERT सार केवल नहीं करेंगे, बल्कि साथ में थोड़ा सा समझ कर पढ़ने के लिए, ग्रेजुअली टॉपिक्स को समझने के लिए लूसेंट या क्रॉन कोई एक, अगर आप इस सीरीज़ को कर रहे हैं तो साथ में लूसेंट या क्रॉन एक आपको रखना चाहिए। फिर हम कह रहे हैं रखना चाहिए, फोर्स नहीं है, क्योंकि हमारी दुकान नहीं है कि रखना ही चाहिए। आपको हम एक सजेशन दे रहे हैं, रखना चाहिए, आपको हेल्प मिलेगा, एक्स्ट्रा कुछ आप समझेंगे। जिसमें आज हम लोग कर रहे हैं दिल्ली सल्तनत हम लोग लेकर बढ़ रहे हैं, तो इसमें आज खिलजी, कल हम लोगों ने गुलाम वंश और खिलजी वंश लिया था, लेकिन टॉपिक बड़ा हो गया तो हमने खिलजी वंश को आज सेपरेटली अलग से फिर से रखा, यानी ये रिपीट हो गया है। तो खिलजी वंश करें, अलाउद्दीन और फिरोज खिलजी दो महत्वपूर्ण हैं, लेकिन अलाउद्दीन खिलजी बहुत इंपॉर्टेंट है। और फिर हम लोगों ने बायोलॉजी से एक टॉपिक लिया था, सूक्ष्म जीव माइक्रो ऑर्गेनिज्म, वायरस और बैक्टीरिया करना था, लेकिन टॉपिक तो बड़ा था तो आज हम इसे एज इट इज़ रख रहे हैं। बैक्टीरिया और वायरस आज आप फिर से करें, कल आपने नहीं समझा, पढ़ा, तो आज आप फिर से समझें और समझने का प्रयास करें, नहीं तो इसे अच्छे से दो तीन बार पढ़ें। जब आप कई बार पढ़ेंगे तो समझ में आने लगता है। और उसके बाद करंट अफेयर्स भी हम लोग कर रहे हैं। अभी हम लोग एसपीडी और पीडी लेकर चल रहे हैं। एसपीडी और पीडी यानी प्रतियोगिता दर्पण। एसपीडी में नेक्स्ट पेज करना है। यहाँ पर अधिकतर अभी जो हम लोग दो पेजेस हम लोगों ने किया है उसमें ज़्यादातर अलग-अलग आयोगों, अलग-अलग कमेटियों, अलग-अलग बहुत सारी संस्थाओं के चीफ हेड वो दिखाई दिए हैं। अब यहाँ पर वित्तीय संस्थानों से संबंधित कुछ प्रमुख चीफ आपको दिखाई देंगे, यानी नैसकॉम हो गया, सीआईआई हो गया, आरबीआई हो गया, इनके हेड्स हैं और फिर कमेटियाँ हैं उनके हेड्स। तो ये भी अच्छा पेज होगा, एक बार आप रिवाइजन ज़रूर आप करें अगर करंट आप कर रहे हैं। एसपीडी में जो सितंबर तक का कलेक्शन है अभी जो लेटेस्ट आया, और फिर प्रतियोगिता दर्पण में हम लोग अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम कर रहे हैं। तो ये था आज का कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, और हमसे अगर आप पूछेंगे तो हम कहेंगे प्रेशियस। और हमें उम्मीद है कि ये जो सब अलग-अलग सेपरेट एपिसोड्स खोज रहे हैं सब वन बाय वन इससे जुड़ने लगेंगे, और तब हमारे लिए समस्या हो जाती है, क्योंकि आप वो भी एपिसोड करेंगे ये भी करेंगे तो फिर कन्फ्यूज़न होता है। किसी एक को पकड़िए और उसी के साथ चलिए। Take care.